हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Jagvinder है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि हम Resource Mailboxes को कैसे क्रिएट और कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने जाना था कि Resource Mailboxes दो तरह के होते हैं, एक Room Mailbox और दूसरा इक्विपमेंट Mailbox. तो चलिए अपने Exchange Server 2010 के ऊपर जाकर Resource Mailboxes को क्रिएट करने का तरीका सीखते हैं। तो मैं अपने Exchange Server 2010 के ऊपर आ गया, उस Server के ऊपर जिसके ऊपर मैंने Mailbox Server रोल को इंस्टॉल किया हुआ है, और यहाँ आकर मैंने Exchange मैनेजमेंट कंसोल को ओपन किया। उसके बाद Microsoft Exchange ऑन प्रेमिसेस को एक्सपेंड किया, रेसिपिएंट Configuration को एक्सपेंड करके Mailbox को सिलेक्ट किया। तो आप देखिए यहाँ पे मेल बॉक्सेस जितने भी आपके Mailbox Server के ऊपर है या आपके एक्टिव डायरेक्टरी फॉरेस्ट में है वो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। तो नया Mailbox क्रिएट करने का तरीका वही है जैसे कि हमने यूजर Mailbox को या लिंक्ड Mailbox को क्रिएट किया था। तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ से देखिए न्यू Mailbox ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ। एक विजार्ड आपके सामने आता है जहाँ पे आपके पास चार ऑप्शंस हैं। यूजर Mailbox और लिंक्ड मेल बॉक्सेस को हमने पहले क्रिएट करना सीख लिया है और हम ये भी जानते हैं कि ये किस लिए या किस काम के लिए हम क्रिएट करते हैं। इसी तरीके से अब हम Resource Mailboxes को क्रिएट करना सीखते हैं। तो सबसे पहले मैं एक Room Mailbox को सिलेक्ट करता हूँ यहाँ से, और देखिए यहाँ पे आप लिखा हुआ देखें कि the room mailbox is for room scheduling and is not owned by a user. The user account associated with resource mailbox will be disabled. तो देखिए इस Room Mailbox से एसोसिएटेड एक यूजर अकाउंट हमारी एक्टिव डायरेक्टरी में क्रिएट होगा, लेकिन वो user account by default disabled रहेगा। तो Room Mailbox ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो आप ये Mailbox नए यूजर अकाउंट के लिए क्रिएट कर रहे हैं या एग्जिस्टिंग यूजर अकाउंट के लिए। तो अभी मेरे एनवायरनमेंट में ऐसा कोई भी यूजर नहीं है जो ऑलरेडी क्रिएटेड हो, तो हम इसको क्रिएट करते हैं न्यू यूजर ऑप्शन को सिलेक्ट करके, यानी कि जो डिफॉल्ट सिलेक्टेड है उसे ही रहने देते हैं और नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं। अब आप यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन यूनिट या ओयू को स्पेसिफाई कर सकते हैं जहाँ पे आप ये अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं। तो मैं एक बार आपको रिमाइंड करवा दूं कि हमारे यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन यूनिट हमने जो क्रिएट किया हुआ है वो है सेल्स, जिसमें हमने अपने सभी यूजर्स को रखा हुआ है और सभी एक्टिविटीज जो भी हम परफॉर्म कर रहे हैं वो इसी सेल्स ओयू या ऑर्गेनाइजेशन यूनिट में ही कर रहे हैं। तो इस Resource Mailbox को भी हम सेल्स नाम के ओयू में ही रखेंगे। तो मैं यहाँ से इस बटन को सिलेक्ट करके ब्राउज पे क्लिक करता हूँ और जितने ओयूज आपके एनवायरनमेंट में होंगे वो आपको दिख जाएंगे। सेल्स को सिलेक्ट कीजिए, ओके बटन को क्लिक कीजिए, यूजर का नाम दीजिए, कुछ भी नाम, मान लीजिए हम इसका नाम कॉन हॉल रखना चाहते हैं तो कॉन हॉल रख देते हैं और उसके बाद जो यूजर नेम होगा यूपीएन उसको लिख देते हैं कॉन हॉल, यानी कि कॉन्फ्रेंस हॉल या कुछ भी नाम जो आप रखना चाहें, जिससे कि इसका पूरा नाम हो जाएगा con hall at the rate king dot J S T, जिसे यूजर प्रिंसिपल नेम भी कहा जाता है। इसके बाद हम इसका पासवर्ड देते हैं।
और पासवर्ड देने के बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं। तो आपसे देखिए Mailbox सेटिंग्स में एलियास नेम पूछ रहा है। इसी एलियास नेम से Mailbox क्रिएट होगा, यानी कि Resource Mailbox का ये नाम होगा। तो यहाँ पे भी हम कॉन हॉल ही लिख देते हैं। इसके बाद आप इसको स्पेसिफाई कर सकते हैं कि ये किस डेटाबेस में जाके सेव हो Resource Mailbox. अगर आप इसको मैनुअली स्पेसिफाई करना चाहते हैं तो ब्राउज बटन पे क्लिक कीजिए और जितने भी डेटाबेसेस हैं आपको दिख रहे हैं, इसमें से हम किसी भी डेटाबेस को जिसके ऊपर हम इस Resource Mailbox को रखना चाहते हैं सिलेक्ट करेंगे और ओके बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं और पहले की तरह आर्काइव Mailbox आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं, जिसकी कोई अभी हमें ज़रूरत नहीं लगती है, और नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं। आपके सामने Configuration समरी आ गई है। आपको कुछ चेंज करना हो तो आप बैक बटन पे क्लिक करके कुछ भी चेंज कर सकते हैं। अदरवाइज हमारा एक Resource Mailbox जो कि Room Mailbox है, conhall at the rate king dot J S T नाम से क्रिएट होने वाला है। हम न्यू बटन पे क्लिक करते हैं और देखिए बैकएंड पे एक कमांड रन हुई जो कि new hyphen mailbox commandlet था और उसके साथ कुछ ऑप्शंस जिससे कि एक नया Room Mailbox हमने क्रिएट कर दिया है। फिनिश बटन पे हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे हमें देखिए एक नया Mailbox दिखाई दे रहा है कॉन हॉल नाम से, और रेसिपिएंट टाइप डिटेल्स में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है Room Mailbox. तो इस वीडियो में हमने जाना कि हम अपने Exchange Server 2010 में कैसे Room Mailboxes को क्रिएट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.